तो वहाँ जो संवैधानिक बात थी, जो संविधान की बात थी, उन्होंने कहा जी कि आज का जो ये कार्यक्रम किया है, जो राजेंद्र पाल एडवोकेट जी ने कार्यक्रम किया है, इसके बारे में क्या कहोगे? मैंने कहा ये कार्यक्रम जो आज हुआ है ये हमारे अधिकार और आज छिन गए। इस तरह के जितने भी कार्यक्रम पूरे भारत में हो रहे हैं, हजारों कार्यक्रम हो रहे हैं, हजारों लोग अपने अपने संगठनों का स्थापना दिवस मना रहे हैं, हजारों लोग अपने अपने संस्थापक, फाउंडर और अध्यक्ष हैं, संरक्षक हैं। और ये जितना कार्यक्रम करते हैं उतने लोग अलग-अलग टूटते हैं, उतने लोगों का अलग-अलग पैसा जाता है, हमारे रिसोर्सेज ख़त्म होते हैं और हमारे रिसोर्सेज अब आ नहीं रहे हैं। ये पुराने रिसोर्सेज हैं, ये पुराना स्रोत है, ये पुराना हमारा धन धान्य है जो हम इन कार्यक्रमों में लगा रहे हैं। नया नहीं आ रहा है, ना नई नौकरियां हैं हमारे पास में, ना ना नया रोजगार है और हमारे बच्चे बेरोजगार हैं, तो ये भी ख़त्म हो जाएगा। ये हर एक बंदा जो इस तरह का कार्यक्रम लगाता है वो ताबूत में एक कील और ठोक देता है और ताबूत को और मजबूत कर देता है और एक कफन पहना देता है। ये सिस्टम चल रहा है क्योंकि ये आपस में मिलते नहीं, ये एक साथ मिलते नहीं, एक साथ बैठते नहीं और इनमें अलग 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 कार्य जो काम करते हैं उसमें कुछ लोग आ जाते हैं और लोग सवाल नहीं करते, लोग कहते नहीं कि तुम अलग कार्यक्रम क्यों कर रहे हो, क्योंकि वहाँ व्यक्तिवादी हो जाते हैं लोग और व्यक्ति के अधीन हो जाते हैं, तो उनको कुछ दिखाई नहीं देता। और अधिकतर लोग तो अज्ञान हैं, अज्ञानी हैं, इग्नोरेंस है, इग्नोरेंट हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि उनके साथ हो क्या रहा है। कोई कहने को तैयार ही नहीं है कि चीज़ें कहाँ चल रही हैं और कहाँ नहीं चल रही हैं।